नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, Yoga Jyotish Hub यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह विषय है आपका Diet Nutrition, यानी NTA YOGA NET की जो यूनिट छः नंबर की है उससे संबंधित हम महत्वपूर्ण प्रश्न जितने भी बनते हैं वो पढ़ेंगे। सबसे पहला प्रश्न जो आ रहा है इसमें देखिए, वह कौन सा पदार्थ है जो मानव शरीर का पोषण करता है? इसको देखिए ध्यान से, वसा है, भोजन, कैलोरी, जल। इनमें से आप सही उत्तर बताइए। वह सही उत्तर इसमें है भोजन। थोड़ा हम जल्दी पढ़ेंगे ताकि रिवीजन आपका फटाफट हो जाए। अगला प्रश्न है इसमें है, निम्न में से पौष्टिक तत्व है। निम्न में से कौन सा पौष्टिक तत्व है वो आप बताइए। निम्न में से पौष्टिक तत्व है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन ए, खनिज। इनमें से कौन से हैं? आप देखेंगे पौष्टिक तत्व जो मुख्यतः जो हमारे छह पौष्टिक तत्व माने जाते हैं उनमें से ऑलमोस्टली सारे के सारे हैं, ये सभी पौष्टिक तत्व हैं। अब अगला प्रश्न देखिए आप, जब पोषण शरीर की आवश्यकता के अनुसार गुण एवं मात्रा में अपूर्ण होते हैं तो वह स्थिति क्या कहलाती है? ध्यान से, अपर्याप्त पोषण कहलाता है। जब हमारा अपना जो पोषण है, शरीर के लिए जो आवश्यकता तत्व है वो उसे जब पूर्णतः नहीं मिलते तो वो स्थिति क्या कहलाती है? अपर्याप्त पोषण या कुपोषण, सुपोषण, क्योंकि चार प्रकार का पोषण रहता है तो उनमें से जो कुछ भी नहीं मिल रहा तो वो है कुपोषण का शिकार हो जाता है जो बच्चा होता है। तो कुपोषण तत्वों में मुख्य रूप से कितने समूह में बांटा गया है, जो भी मैंने बताया उत्तर आप ध्यान दीजिए, यदि याद है तो आप अभी जो मुख्यतः समूह को विभाजित किया गया है, यहाँ पूछा गया कुपोषण के तत्वों को यहाँ पर मुख्यतः तीन भागों में इसे बांटा गया है, समूह में इसे विभाजित किया गया है। और कार्बोज के अंतर्गत कितने पोषक तत्व होते हैं? कार्बोज जो हैं, कार्बोज के अंदर कितने पोषक तत्व होते हैं ये आपको बताना है। इसमें कार्बोज के अंदर मुख्यतः दो मुख्य तत्व इसमें पोषक तत्व पाए जाते हैं। और त्वचा व आंखों को सुरक्षित रखता है, कौन रखता है त्वचा और आंखों को सुरक्षित? Vitamin C, vitamin K, vitamin A और विटामिन डी। त्वचा और आंखों को सुरक्षा जो प्रदान करने वाला है वह है विटामिन ए। जब भी आंख से संबंधित कुछ भी आता है तो आप ध्यान रखिए विटामिन ए को आप टिक कर देना है, विटामिन ए। और हमारे शरीर में लगभग कितना जल पाया जाता है? हमारे शरीर में लगभग जल जो है वो यहाँ संख्या जो दी है इसमें सबसे ज़्यादा साठ है तो साठ को करिए, साठ या पैंसठ, पैंसठ प्रतिशत हमारे शरीर में जल की मात्रा पाई जाती है। विटामिन मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? मुख्यतः विटामिन कितने प्रकार के होते हैं वो आप बताइए। मुख्यतः विटामिन कितने प्रकार के होते हैं? मुख्य विटामिन है छह प्रकार के होते हैं, आगे भी पढ़ेंगे। विटामिन छह प्रकार के हैं, जो विटामिन ए बी सी है, डी है, है ना, ये सब छह प्रकार के विटामिन पाए जाते हैं। निम्न में शरीर निर्माण में सहायक पौष्टिक तत्व कौन सा है? बताइए, इनमें से कौन सा सहायक तत्व पौष्टिक निर्माण के लिए सबसे सहायक है? सहायक में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसमें? प्रोटीन। प्रोटीन जो है ये निर्माण करता है हमारे शरीर के अंदर, निर्माण का कार्य करता है। तो अब प्रोटीन के अंदर कार्बोहाइड्रेट जो कार्बन है ये सब इसमें रहता है पहले से नहीं प्रोटीन, इसलिए बच्चों को सबसे पहले उसको निर्माण पौष्टिकता बढ़ाने के लिए हम प्रोटीन के लिए दूध सर्वो उसमें दूध पिलाया जाता है उसे। अगला प्रश्न है, ऊर्जा मापने की जो इकाई है वह क्या कहलाती है? ऊर्जा कैसे मापी जाती है उस इकाई को क्या कहते हैं? हम कहते हैं कैलोरी कहते हैं। कैलोरी ऊर्जा मापने की विधि है। भोजन अपने आप में एक भोजन है, रोग रक्तचाप ही हो ही नहीं सकता, तो कैलोरी जो है तो ये ऊर्जा मापने की इकाई है। भोज्य पदार्थों के सभी कार्बनिक पदार्थ जल कर क्या उत्पन्न करते हैं? जल कर मतलब वह पच करके क्या उत्पन्न करते हैं हमारे शरीर के अंदर? वह ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। जब भी हम भोजन लेते हैं वह कार्बनिक जो पदार्थ हैं वह जल कर क्या उत्पन्न करेंगे? ऊर्जा उत्पन्न करेंगे। ज्वर की स्थिति में बढ़ जाता है, क्या बढ़ जाता है? डीएमआर बढ़ जाता है, बीएमआर बढ़ता है, आईसीएमआर बढ़ता है। तो इनमें से हमारे शरीर के अंदर क्या बढ़ जाता है? बीएमआर बढ़ जाता है। बीएमआर का जो फुल फॉर्म जो रहता है वह बेसल मेटाबॉलिक रेट रहता है। जो हम बेसल यानी एक बुनियादी एक मेटाबॉलिक चयापचय दर की जो दर है वह बढ़ जाती है। अब रोगी को स्वस्थ स्वास्थ्य लाभ के लिए जो आहार दिया जाता है उसे क्या कहते हैं आप? उसको साधारण आहार कहा जाएगा, कोमल आहार, तरल आहार या उपचारात्मक आहार। इनमें से कौन सा आहार है जो हम स्वस्थ व्यक्ति के लिए स्वास्थ्य की वृद्धि, रोगी जो है रोगी के लिए स्वास्थ्य वृद्धि के लिए दिया जाता है उसे हम कहते हैं उपचारात्मक आहार। एक डाइट प्लान रहता है बच्चे का, जो भी रोगी होता है उसके लिए उसको हम उपचारात्मक आहार के नाम से जाना जानते हैं। अगला प्रश्न है चौदहवां नंबर का, मानव जीव की प्राथमिक आवश्यकता है। मानव जीव की प्राथमिक आवश्यकता क्या है? धूप लेना, नगर, ये देखो इसमें सबसे जरूरी है भोजन। भोजन हमारे मनुष्य जीवन की सबसे आवश्यक प्राथमिक उसकी आवश्यकता है। पूरा वीडियो में हमने 100 प्रश्नों को पढ़ना है और ये सारे के सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके लिए। निम्न में से संतुलित आहार के अवयव हैं। संतुलित आहार के कैलोरी होना चाहिए उसके अंदर, है ना, प्रोटीन होना चाहिए, खनिज एवं विटामिन, ये सब संतुलित आहार के अंदर होने चाहिए। तो क्या है? उपयुक्त सभी, ये सभी होने चाहिए। इसके बिना भोजन जो है संपूर्ण नहीं कहलाता। सोलहवें नंबर प्रश्न का है, सुरक्षात्मक पौष्टिक तत्व निम्न में से क्या हैं? सुरक्षात्मक पौष्टिक जो तत्व हैं वो निम्न में से कौन कौन से हैं वो आपने बताना है। इसमें कैलोरी है, जल, खनिज, विटामिन। जो सुरक्षात्मक पौष्टिक तत्व की बात करें तो हमारा एक सहायक के रूप में मिनरल्स वाटर जो रहते हैं वह इसमें आता है जल। जल जो है ये हमारा सुरक्षात्मक पौष्टिक तत्व में आता है जल। अब बात करेंगे शरीर में कितने प्रकार के आवश्यक अमीनो एसिड पाए जाते हैं। आवश्यक जो अमीनो एसिड, क्योंकि हमारे शरीर में अमीनो एसिड जो हैं ये 10 ऑलरेडी पहले रहते हैं, 10 हम भोजन के थ्रू हम इसको लेते हैं, तो अमीनो जो एसिड है 10 हमारे शरीर के अंदर ऑलरेडी आवश्यक तत्व के रूप में पाए जाते हैं। अब बात करते हैं निम्न में से प्रोटीन प्राप्ति का उत्तम साधन है। अब प्रोटीन यदि हम प्राप्त करना चाहें तो इनमें से सबसे उत्तम साधन कौन सा है? आप ध्यान से देखिए प्रश्न को, मछली है, मांस है, अंडा है, इनमें से कौन सा है? ये उपयुक्त सभी माने जाते हैं। इन सब के अंदर प्रोटीन होता है। और यदि यहाँ पर लिखा होता सोयाबीन, यदि क्या लिखा होता, सोयाबीन लिखा होता तो इसमें तो आप उसको टिक करते। सोयाबीन के अंदर अंडे, मांस, इन सबसे अच्छा ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में वनस्पति जगत में प्रोटीन प्राप्ति का सर्वोत्तम साधन है। देखिए प्रश्न आ ही चुका है। ये वनस्पति आहार दो तरह के होते हैं, जीव जंतुओं आहार होता है, वनस्पति आहार होता है। तो वनस्पति जगत की बात करें तो यहाँ पर सोयाबीन आ जाएगा, तो इस बात का भी ध्यान रखें। और यदि उसके अंदर मिक्स प्रश्न में ही आ जाए, वहाँ अंडा भी है, मांस भी है, मछली है और साथ में सोयाबीन है, तो आप सोयाबीन को ही मार्क करेंगे। प्रश्न है प्रोटीन के कार्य क्या है, ये क्या काम करता है प्रोटीन? तो ये शरीर का निर्माण करने का कार्य करता है, जो हम प्रश्न पहले पढ़ चुके हैं, शरीर का विकास करता है। ये शरीर में होने वाली जो टूट फूट होती है उसकी मरम्मत करने का भी, क्यों मेटाबॉलिज्म होता है इसमें, तो ये भी कार्य करता है। और शल्य चिकित्सा में उपयोगी है, इसलिए जब भी आपका ऑपरेशन होता है तो डॉक्टर भी दूध के साथ दवाई लेने के लिए गर्म दवाइयों के साथ देता है, तो शल्य चिकित्सा में उपयोगी है। शल्य यानी इसके अंदर भी सहायक। कुल मिलाकर के ये सारा उपयुक्त जो है तीनों सही हैं, ये तीनों में कार्य करता है। कार्बोहाइड्रेट के एक अणु में कितने परमाणु कार्बन होता है? ये ध्यान से देखिए, अणु जो होता है वह छोटा है, सूक्ष्म है, और परमाणु उससे भी सूक्ष्म होता है। यहाँ पूछा जा रहा है एक कार्बोहाइड्रेट का निर्माण जब होता है तो उसमें अब उसके अंदर कितने अणु होते हैं? छह अणु होते हैं। अब छह परमाणु होते हैं एक अणु में। कार्बोहाइड्रेट के एक अणु में जो परमाणु है वो छह का बनकर एक कार्बोहाइड्रेट एक अणु बनता है उसका। ये बात ध्यान रखिए। पैक्टिन पाया जाता है, पैक्टिन जो है पाया जाता है, इसको देखिए किसमें पाया जाता है पैक्टिन। पैक्टिन जो होता है ये पके हुए फलों में पाया जाता है। पैक्टिन, पैक्टिन जो है पके हुए फलों में पाया जाता है, दालों में, दूध, घी में नहीं मिलता। पैक्टिन पके हुए फलों में पाया जाता है। निम्न में कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति का प्रमुख साधन नहीं है। देखो साधन नहीं है तो ये कहा है साधन क्या नहीं है? कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति का प्रमुख साधन दूध जो है प्रमुख में नहीं आता। अक्सर में क्या होता है कि ये जो शुगर है ये वो फ्रुक्टोज और ये सुक्रोज जो होते हैं इन इनके अंदर ही कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा पाया जाता है। और इन तीनों की बात करें, चीनी, शहद, गुड़ में सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट हमारा चीनी में होता है। ध्यान दीजिए वो सबसे ज़्यादा इसमें होता है चीनी, फिर गुड़, शहद इनमें होता है। तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसके बाद कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या है? कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या होता है? शरीर में रोग निरोधक शक्ति को बढ़ाना होता है, है या फिर शरीर में चिकनाई उत्पन्न करना होता है, अस्थियों को मजबूत बनाना होता है, या शरीर में ऊर्जा एवं शक्ति उत्पन्न करना होता है। ये शरीर में ऊर्जा भी पैदा करता है कार्बोहाइड्रेट और शक्ति भी देता है। ये दोनों कार्य, इसलिए भोजन के उपरांत या भोजन से जब भोजन करने लगे तो सबसे पहले आपको एक गुड़ की डली खा लेना है। गुड़ सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है।
कैलोर, कैलोरीमीटर, ये कैलोरीमीटर जो है ये क्या है? ऊर्जा मापन प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जब हम कैलो, कैलोरी जब आप लेते हैं तो शरीर की ऊर्जा मापने की जो प्रक्रिया है उसको हम क्या कहते हैं? उसका एक नाम है, वो लैक्टोमीटर है, सेंटोमीटर, थर्मामीटर। ये प्रश्न आ जाता है। इसमें कैलोरीमीटर, कैलोरी को माप करते हैं तो इसको नाम ही कैलोरीमीटर है, मीटरी है, कैलोरीमीटरी। तो ये बहुत सरल भी है, उसको ध्यान रखिएगा। वह आहार जिसमें एक व्यक्ति के प्रतिदिन की शारीरिक आवश्यकताएं पूरी करने की सामर्थ्य हो उसे क्या कहते हैं? एक दिन का जो भी आप कार्य करते हैं तो उसकी सामर्थ्य को हम क्या कहते हैं? वो होता है संतुलित आहार कहते हैं। यदि आप संतुलित आहार लेते हैं तो पूरे दिन आप अच्छे से काम कर सकते हैं। तो वो जो एक सामर्थ्य, एक ऊर्जा और एक ईंधन जो मिलता है वो हमें भोजन से मिलता है और वो संतुलित आहार से ही मिल सकता है। प्रोटीन नाम जो है, प्रोटीन का जो नाम है वो किस वैज्ञानिक द्वारा प्रस्तावित किया गया, यह आपको बताना है किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है। वो है, इसमें मुल्डर जो लिखा है, मेंडल है, गार्गन है, स्किनर है, ये तो सारे आपके अलग आ गए। यहाँ मुल्डर जो है इसके द्वारा प्रभावित किया गया है।
थे बैठो भी पहला एक काम तो और कर दियो।
वसा के उपयोग के लिए, है ना, वसा के लिए, वसा के उपयोग के लिए बहुत ज़रूरी है। क्या ज़रूरी है? इसमें प्रोटीन है और ये कार्बोज है और इसके साथ साथ इसमें जल, विटामिन कौन सा सबसे ज़रूरी है? वह सबसे ज़रूरी है कार्बोज वसा के लिए। ये बहुत आप इसको बारीकी से कभी हम इसको विस्तार से बताएंगे पूरा का पूरा, ये कार्बोज क्या है। वसा भी इतना याद रखिए कि वसा के लिए सबसे उपयुक्त है कार्बोज। और अगला प्रश्न है, सभी स्तनधारियों के दूध में उपस्थित रहता है। ये इंपॉर्टेंट है, दूध में क्या उपस्थित रहता है? आप इसमें ध्यान से देखिए, दूध के अंदर स्टार्च नहीं होता, स्टार्च किसमें होता है? रेशेदार जिसमें होता है, लैक्ट्रिन नहीं होता, लैक्टोज होता है। लैक्टोज जो है ये स्तनधारी दूध के अंदर उपस्थित रहता है। अगला प्रश्न जो है वह है, निम्न में कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति के साधन हैं। निम्न में कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति के साधन क्या हैं? इनमें से अरबी, जिमीकंद है, आलू है, उपयुक्त सभी है। आप देखिए इसमें अरबी, ये कार्बोहाइड्रेट जो भी जो कंदमूल होते हैं धरती वाले, वो सब के अंदर कार्बोहाइड्रेट खूब रहता है, तो ये उपयुक्त सभी कहलाएंगे। ऊर्जा उत्पन्न करने वाले भोज्य तत्व कौन से हैं? घी, तेल, अनाज। ये घी में भी ऊर्जा होता है, तेल की मालिश, अनाज खाते हैं, इन सब में होता है, इसलिए उपयुक्त सभी कहलाएंगे, उपयुक्त सभी के अंदर रहता है। वसा के कार्य क्या है? वसा के, वसा के कार्य क्या होते हैं? शरीर के कोमल अंगों की रक्षा करता है वसा, बिल्कुल सही बात है। शरीर में ऊर्जा भी देता है, ताप के कुचालक का कार्य भी करता है। मोटे व्यक्तियों के सर्दी कम लगती है, इसको ताप को भी कंट्रोल करते हैं, इसलिए उपयुक्त जो है ये सभी वसा के कार्य में आता है। विटामिन ए की कमी से बच्चों में कौन सा रोग हो जाता है? ये रोगों में से एक प्रश्न जरूर आता है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? विटामिन ए की ये आंख से संबंधित है, इसलिए रतौंधी रोग हो जाता है। स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी है, विटामिन बी की कमी से बी वन का जो होता है ये बेरी बेरी है, रिकेटस विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग होता है। इसलिए जितने भी जिन जिन से रोग होते हैं वो भी आप थोड़ा याद रखिएगा।
कार्बोहाइड्रेट के स्टार्च युक्त पदार्थ हैं, स्टार्च से युक्त जो पदार्थ हैं, तो ये प्रश्न परीक्षाओं में आया हुआ है। इसमें जौ, बाजरा, गेहूँ जो है जिसमें स्टार्च होता है वो कौन है? ये सभी हैं, बाजरा भी है, गेहूँ, पर इनमें से सबसे ज़्यादा होता है किसमें है? गेहूँ में होता है। ये आप विशेष रूप से याद रखिए, गेहूँ में सबसे ज़्यादा स्टार्च रहता है। और जब बात बात आती है कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट इन सब में किसमें ज़्यादा होता है? वो बाजरा आ जाता है, तो इसमें जौ में, गेहूँ में, इनमें वो बाजरा हो जाएगा। मूंगफली में लगभग कितने प्रतिशत वसा होती है? मूंगफली के अंदर लगभग कितनी प्रतिशत वसा होती है? पचास प्रतिशत वसा मानी गई है इनमें से, ये भी ध्यान रखिए। वसा की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है? वसा यदि शरीर में है ही नहीं तो उसकी कमी से कौन सा रोग हो जाएगा, ये आपने बताना है। रिकेटस अभी देखा, ये विटामिन डी है, स्कर्वी सी है और ये मोरसस एक अलग रोग है। और फ्राइनोडर्मा जो है ये वसा की कमी से एक होने वाला रोग होता है, फ्राइनोडर्मा, ये भी आप याद कर लीजिए। प्रश्न संख्या सैंतीस, सैंतीस के अंदर क्या पूछा गया है? निम्न में से प्रोटीन का आवश्यक अवयव है। प्रोटीन का आवश्यक अवयव कौन सा है? यानी प्रोटीन जो बनता है वो किन किन अवयव से बनता है? कार्बन भी होता है उसमें, हाइड्रोजन भी होता है, नाइट्रोजन भी होता है, और यानी कुल मिला के सभी होता है। एक तत्व और है जिसके साथ प्रोटीन, क्योंकि चार होते हैं प्रोटीन के अंदर तत्व मुख्यतः, उनमें से एक और है जिसमें आता है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन आ गया, फिर एक बचा हुआ है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन भी इसके अंदर रहता है। तो ये सभी के साथ मिलकर के ये प्रोटीन बनता है। कार्बनिक यौगिक है, कार्बनिक क्या है? क्योंकि दो तरह के, एक कार्बनिक होता है, एक अकार्बनिक होता है, इसलिए कार्बनिक यौगिक किसका है? कार्बनिक वह है वसा का, वसा का कार्बनिक यौगिक है। तो कार्बोहाइड्रेट ये भी हो जाता है जीव जंतु ऊर्जा, पर वसा जो है ये कार्बोहाइ-, कार्बनिक का यौगिक है। विटामिन ए, विटामिन ए सबसे अधिक किसमें पाया जाता है ये बताइए। विटामिन ए सबसे अधिक किसमें पाया जाता है? आलू में, गाजर में, टमाटर में, तेल में, किसमें होता है सबसे ज़्यादा? ये उत्तर आपने स्वयं देना है। विटामिन ए मैंने पहले कई प्रश्नों में बता चुका हूँ, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, ये किसमें सबसे ज़्यादा होता है। अच्छा, ज़्यादा होता है ये अभी नहीं आया, तो आप ध्यान रखिए इसमें सबसे उत्तर सही आता है गाजर। गाजर जो है विटामिन ए इसमें होता है। और एक साथ ही ध्यान रखिए विटामिन ए जो होता है ये पका हुआ पपीता जो होता है उसके अंदर भी विटामिन ए मिलता है, गाजर इसमें पाया जाता है विटामिन ए। अब सही आप बताइए कैल्शियम का प्रमुख स्रोत है, कैल्शियम का प्रमुख स्रोत कौन है? दूध है, चावल, गुड़, आलू। कैल्शियम क्या है? दूध के अंदर कैल्शियम मिलता है, हालांकि गुड़ में मिलता है, आलू इन सब में होता है, पर फिर भी कैल्शियम जो है दूध में सर्वोत्तम सबसे ज़्यादा पाया जाता है। प्रश्न संख्या इकतालीस, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? अभी बताया मैंने, यह प्रश्न आपको ही उस कमेंट में उत्तर देना है इसका, वह कौन सा रोग है जो विटामिन सी की कमी से हो जाता है। इन चारों में से आप ध्यान से देख करके उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या बयालीस, बयालीस में बताया गया है नियासिन की कमी से निम्न में से कौन सा रोग हो जाता है। नियासिन, ये, ये रासायनिक जो नाम है ये भी आप इसका याद रखिए। नियासिन जो है रोग किसकी कमी से, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? पेलाग्रा। ये एग्जाम में भी आ चुका है यूजीसी नेट की। पेलाग्रा जो है ये भी नियासिन की कमी से होने वाला एक रोग होता है। कैल्शियम, कैल्शियम का सांद्र स्रोत नहीं है। सांद्र मतलब होता है जिसमें एक सिलन गिलापन रहता है, वो स्रोत नहीं है।
तो उसमें एक आता है पालक। पालक जो है ये नहीं है, क्यों? क्योंकि ये दूध है, ये सब दूध के प्रोडक्ट हैं। तो इसके अतिरिक्त जो पालक एक अलग आ गया तो इसमें सांद्र का स्रोत नहीं है, सब बाकी लिक्विड में इसमें आते हैं। अब बात करते हैं एक प्रौढ़ व्यक्ति को प्रतिदिन कितनी मात्रा में दाल चाहिए। दाल जो है कितनी मात्रा में उसको दाल लेनी चाहिए वो आता है, आप 20-25 ग्राम है, ये सब ऑप्शन देख लीजिए, इसमें सही उत्तर है 60-70 ग्राम उसको दाल लेना चाहिए। इसलिए मूंग का दाल है, छिलके युक्त जो दाल होती है वो आप ज़्यादा ले सकते हैं, उसका सूप बनाकर पी सकते हैं। अब प्रश्न है, रक्त अल्पता किस खनिज तत्व की कमी से होती है? रक्त का जो पतलापन है वो किसकी कमी से हो जाता है? लोहा जो है, लोहा आयरन जो होता है, एल जो टू आपका रहता है, ये, ये आयरन जो होता है इसकी वजह से ये रक्त अल्पता आती है। और लोहे को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, खजूर खाते हैं, अंगूरों के अंदर खूब आयरन होता है, है ना। तो ये आप मुनक्का और अंजीर के माध्यम से हम आयरन को बढ़ा सकते हैं और इसमें फिर अल्पता हो जाती है, हीमोग्लोबिन कम होने लगता है। अब प्रश्न है, आधारीय चयापचय की माप करने वाली प्रणाली को क्या कहते हैं? आधारीय, आधारीय जो इसमें उसमें ऊष्मा मापी है, तापमापी है, दाब मापी है, वर्पन मापी है। आधारीय चयापचय जो है उसको हम बोलते हैं ऊष्मा मापी। ऊष्मा मापी है, ये एक इसका सही उत्तर है। कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति के शर्करा युक्त पदार्थ हैं। कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति का शर्करा युक्त पदार्थ कौन सा है? अब शर्करा किसमें होती है? शक्कर में भी है, गुड़ में भी है, बूरा में भी है और किस किसमें है? अब इसमें कार्बोहाइड्रेट युक्त शर्करा युक्त, अब शर्करा मतलब वो कौन में है? शक्कर। शक्कर का नाम इसलिए शक्कर बोलते हैं, शर्करा होता है इसमें। ये इसका सही उत्तर रहता है कौन सा? शक्कर। ये कार्बोहाइड्रेट से युक्त होता है, प्राप्त हमें इससे होता है। हालाँकि गुड़ भी है, इसको फोड़ लेंगे तो पर बुरा भी है, है ना, पर शर्करा जो है शक्कर में अपने आप में ये इसका उत्तर हम सही लेंगे। केला, केला में अधिक मात्रा में पाया जाता है। केला में क्या पाया जाता है? ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्या पाया जाता है केला? केला में कैलोरी होती है, कार्बोज, खनिज लवण होते हैं, वसा। हालाँकि वसा भी होती है, कार्बोज सब होते हैं ये, परंतु इसमें कैलोरी जो होती है, इसलिए हम एक केला दूध के साथ यदि कोई लेता है तो बहुत अपने आप में उत्तम आहार माना जाता है, संपूर्ण आहार। केला भी अपने आप में पूर्ण है। तो इसमें भी एक केला जो होता है इसमें पर ग्राम में 4 ग्राम इसमें वसा भी होती है और अब ये कैलोरी जो है ये सबसे इसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है। रक्त के स्पंदन के लिए आवश्यक विटामिन है। रक्त का जो स्पंदन होता है बीट के लिए कौन सा विटामिन सबसे इंपॉर्टेंट होता है रक्त के स्पंदन के लिए? Vitamin A, vitamin B, D और विटामिन के। विटामिन के का कार्य है ये रक्त को स्पंदन के लिए इसमें आता है। इसलिए आपने देखा हो ब्रेन हेमरेज हो जाता है। ब्रेन हेमरेज भी विटामिन के का उसमें एक रोल रहता है ब्रेन हेमरेज के अंदर भी। अब प्रश्न है हमारे शरीर में जल कितना प्रतिशत होता है? हमारे शरीर में जल कितने प्रतिशत है? तो ये आपको बताना है। 50 से 60 प्रतिशत यहाँ पर बताया गया है। 50 से 60 प्रतिशत इसमें हमारे शरीर में जल होता है। ये पूरी कोशिकाओं में विभक्त रहता है, बटा रहता है, पूरे शरीर में फैला रहता है ये। अब आता है सामान्य, सामान्य रूप से एक प्रौढ़ व्यक्ति को रोजाना कितने गिलास पानी पीना चाहिए? देखो ये कितना गिलास पानी पीना चाहिए? 6 से 8 गिलास प्रतिदिन एक सामान्य व्यक्ति को, प्रौढ़ व्यक्ति को पीना चाहिए। 6 से 8 लीटर जो गिलास पानी पीना चाहिए।
अब मेवों तथा बीजों के कितनी प्रोटीन, मेवों हैं, मेव जो ड्राई फ्रूट्स हैं, बीजों में कितनी प्रोटीन पाई जाती है, प्रोटीन पूछा जा रहा है कितना प्रतिशत होता है इन दोनों में, तो वो है 18 से 28 प्रतिशत, एक समथिंग इनके बीच में रहता है, एवरेज है 18 और 28 के बीच में सारे मेवों बीजों में प्रोटीन्स पाए जाते हैं। 53 नंबर प्रश्न हम पहुंच चुके हैं, विटामिन सी निम्न में से किस में पाया जाता है? विटामिन सी पूछा है, विटामिन सी किसमें पाया जाता है, क्योंकि विटामिन सी से बहुत सारे प्रश्न आते हैं एग्जाम में। अब घी में तो विटामिन सी होता नहीं है, मक्खन में भी नहीं होता, तेल में नहीं होता, किसमें होता है? नींबू में होता है। जो खट्टे पदार्थ होते हैं, खट्टे जो चीज़ें खाने वाली होती हैं, उन सब में विटामिन सी पाया जाता है। और जितना विटामिन सी हम आज लेंगे उतना वो आज ही निकल जाएगा पेशाब के थ्रू, पर हर दिन हमें इसको लेना पड़ता है, शरीर इसको स्टोर नहीं करता, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आंवला तो भरपूर मात्रा में होता है। अब प्रौढ़ महिलाओं में विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? प्रौढ़ जो महिलाएं हैं उनमें विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? पायरिया हो जाता है, स्कर्वी हो जाता है, ऑस्टियो मलेशिया नाम का है और रतौंधी है। तो ये देखिए स्कर्वी आपको आई है विटामिन सी की है, पायरिया विटामिन सी की कमी है, रतौंधी विटामिन ए है, और ऑस्टियो मलेशिया जो है ये विटामिन डी से संबंधित रोग होता है, ये सही उत्तर है इसका। सुक्रोज शक्कर निम्न में से किस शर्करा से बनाई जाती है? सुक्रोज शक्कर जो होता है वो किससे बनाई जाती है? अब गन्ने की शक्कर से है क्या है? सुक्रोज जो होता है शक्कर वो किसमें? ताड़, अखरोट की शक्कर से, खजूर ताड़ की शर्करा से, शहद की शर्करा से, गन्ने की शर्करा से। ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए है, इसमें सही उत्तर है खजूर। जो खजूर का पेड़ होता है, खजूर ताड़ की शर्करा से सुक्रोज शर्करा बनाई जाती है, शक्कर जो बनाई जाती है। निम्न में से अब बताना है वसा, वसा के संयोजक अवयव हैं। वसा जो होता है वो किन के योग से बनता है ये भी आपको बताना है। अब उसमें वसा में कार्बन भी होता है, है हाइड्रोजन भी होता है, ऑक्सीजन भी होता है, तो ये सभी वसा में रहता है। वसा मीन्स कार्बोहाइड्रेट जो है उसके अंदर ये सारे रहता है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये सभी रहते हैं, इसलिए सही उत्तर है उपयुक्त सभी। और यदि यहाँ पर पूछा जाए प्रोटीन में, तो प्रोटीन में एक नाइट्रोजन भी प्लस हो जाएगा, वो प्रोटीन का संयोजक एक बन जाता है। अब निम्न में से बताइए, निम्न में से वसा के गुण हैं। पानी में वसा घुलनशील है, ईंधन बेंजीन में घुलनशील है, पचन में अधिक समय लगाना, ये क्या है? इसका सही उत्तर है तो 57 नंबर का प्रश्न, इसका उत्तर है उपयुक्त सभी। क्यों? वसा जो है पानी में घुलनशील है, है ना, और वसा पानी में घुलता है। अब आता है उपयुक्त जो सभी है, इन ईथर, बेंजीन, विटामिन बी और सी, विटामिन बी और सी जो है ये ज, अपना जल में घुलता है। ध्यान रखिए बी और सी जो है ये जल में घुलता है। एक शब्द है के ई डी ए, कीड़ा, कीड़ा शब्द याद रखिए। Vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये सभी के सभी क्या है, वसा घुलनशील विटामिन कहलाते हैं, इनको बोलते हैं। और बी सी जो है, विटामिन बी और सी, ये दोनों वसा के में घुलने वाले होते हैं। इसलिए यहाँ पूछा है निम्न में से वसा के गुण हैं, घुलनशील नहीं पूछा, वसा के यहाँ पर गुण पूछा गया है। तो वसा में गुण क्या है? वसा का वसा पानी में घुल जाता है, अभी बताया, ये सब है, इसलिए उपयुक्त सभी इसमें माने जाएंगे।
वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा नहीं है? अब विटामिन अभी मैंने फार्मूला बताया, इसमें क्या है? विटामिन बी जो है, विटामिन बी ये नहीं है, और सी भी होता तब भी नहीं होता, इसलिए ये ए डी सभी हैं। ये प्रश्न कई बार आता है एग्जाम में और गलती से हम इसको गलत कर लेते हैं, इसलिए फार्मूला याद रखिए जो भी बताया। वसा के अधिक समय तक रखने से ऑक्सीकरण के फलस्वरूप एक पदार्थ बनता है। यदि आप फैट को बहुत समय तक स्टोर रखेंगे तो एक पदार्थ बनता है, उस पदार्थ को हम क्या कहते हैं? 59 प्रश्न हम पूछ गए हैं, उसको बोलते हैं कीटोनस। कीटोनस कहते हैं इसे। क्या कहते हैं? कीटोनस। अब शरीर की उचित वृद्धि, शरीर की उचित वृद्धि हेतु विटामिन अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। कौन सा विटामिन सबसे महत्वपूर्ण होता है शरीर की वृद्धि के लिए? Vitamin D. इसलिए धूप में बैठना, हम दूध लेते हैं, है ना, तो विटामिन जो डी है ये सबसे इंपॉर्टेंट माना गया शरीर की वृद्धि के लिए। अब प्रश्न है, विटामिन ई का प्रमुख कार्य क्या होता है? विटामिन ई का इसमें नेत्र की ज्योति बढ़ाने का होता है क्या है, शरीर में ऊर्जा उत्पन्न करना, प्रजनन शक्ति बढ़ाना। ये विटामिन जो ई होता है असल में ये प्रजनन शक्ति को बढ़ाने का कार्य करता है विटामिन ई। विटामिन ई हमारे शरीर के अंदर जैसे नारियल का पानी होता है उसमें आता है और अपने आप सेल्फ जनरेट भी शरीर भगवान की दया से होता भी है, अपने आप ही शरीर में बनता है। इसको अलग से लेने की भी आवश्यकता बाहर से नहीं पड़ती, आप बस घूमते फिरते थोड़ा कसरत करते रहिए, अपने आप शरीर में ये निर्मित होता है। अब प्रश्न आता है, रिकेटस नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? रिकेटस नाम का रोग है, अभी बात की थी विटामिन किसकी कमी से होता है? विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से हड्डियों का रोग हो जाता है, बच्चों में आता है तो उसकी कमी से होता है। सोडियम प्राप्ति का उचित साधन क्या है? सोडियम प्राप्ति का उचित साधन क्या है? गन्ना, नमक, गुड़, हल्दी। सोडियम, सोडियम पता ही है, नमक में सोडियम होता है, है ना, तो सोडियम नमक में मिलता है। आयरन की प्रचुर मात्रा किसमें पाई जाती है? आयरन, आयरन होता है, आयरन जो है संतरा, आंवला, नींबू, ये तो विटामिन सी के प्रचुर मात्रा होती है, तो बचा क्या? ये यकृत। यकृत जो है इसके अंदर सबसे प्रचुर मात्रा में आयरन पाया जाता है। अब प्रश्न है केक पेस्ट्री, केक जो पेस्ट्री है, केक पेस्ट्री तथा बिस्कुट सजाने में किस शक्कर का प्रयोग किया जाता है? जब आप केक देखते हैं, पेस्ट्री वगैरह, इनमें इनमें एक सजाने के लिए एक वहां पर शक्कर ऊपर से डाली जाती है, वो किसका? आइसिंग, उसको बोलते हैं आइसिंग बोलते हैं, उसका प्रयोग किया जाता है। अब प्रश्न है आपका, मक्खन में वसा की कितनी मात्रा होती है? वसा में वसा, मक्खन सॉरी मक्खन में वसा की कितनी मात्रा होती है? तो इसका सही उत्तर है 80% वसा जो है मक्खन में पाई जाती है। निम्न में से असंतृप्त वसीय अम्ल कौन सा है? असंतृप्त, असंतृप्त यानी जो होता है जो कठोर है, वो कौन सा है? लिनोलिक जो अम्ल है, ये अम्ल वसीय अम्ल है, ये किसमें, ये असंतृप्त वसीय अम्ल कौन सा इनमें से? लिनोलिफ एक अम्ल, ली, लिनोलिफ लियक अमल जो है ये है, ये नीचे कार्डी कार्डिनोडिनिक है, ओलिक अमल है, ये सब नहीं है, तो लिनोलियक अमल जो है ये सही उत्तर है इसका। निम्न में से किस विटामिन का प्रमुख कार्य नेत्र की ज्योति की रक्षा करना, भी बार बार ये प्रश्न आ रहा है तो इसको आप स्वयं देखिए कौन सा है नेत्र रक्षा में कौन सा विटामिन काम करता है। वसा 69 नंबर देखिए, 69 में आता है वसा की अधिकता से रोग, कौन सा रोग हमारे शरीर में हो जाता है। वसा यदि आपके शरीर में बढ़ जाती है तो कौन सा रोग होता है, ये बहुत सामान्य है, ये इसका अलग से बताने मुझे नहीं लगता बताना, ओबेसिटी हो जाता है, है ना, मोटापा आता है शरीर के अंदर, रोग हो जाता है। निम्न में से वसा का सांद्र स्रोत नहीं है। अब सांद्र स्रोत नहीं है, अभी देखो सांद्र स्रोत नहीं है, पहले पालक आया था, अब इसमें देखो तेल, घी, मक्खन ये सब लिक्विड में आ रहे हैं, फिर इसमें क्या है, गेहूं, ये सांद्र स्रोत नहीं है। अब प्रश्न है प्रोटीन में लगभग कितने प्रकार के अमीनो एसिड पाए जाते हैं? टोटल कितने प्रकार के अमीनो एसिड लगभग पूछा है, लगभग कितने प्रकार के, 22 प्रकार के अमीनो एसिड पाए जाते हैं। अब 72 नंबर प्रश्न पर पहुंच चुके हैं। निम्न में असुरक्षात्मक आहार है, निम्न में असुरक्षात्मक आहार क्या है? उसमें शर्करा है, ताजे फलों का रस जो है, मछली है, पनीर है। ये असुरक्षात्मक आहार की दृष्टि से इसमें शर्करा जो है असुरक्षात्मक आहार माना जाता है। एक जटिल कार्बोज है, एक जटिल कार्बोज है, एक जटिल कार्बोज क्या है? इसमें ग्लाइकोजन है, पेक्टिन है, स्टार्च है, इसमें सेल्यूलोज, सेल्यूलोज जो है ये एक जटिल कार्बोज है। सेल्यूलोज आपको बता दीजिए ये हमारे, ये पेड़ पौधों में पाया जाता है। पेड़ पौधों की जो छाल होती है, छाल में ये होता है, मनुष्य इसको पचा नहीं पाता, इसलिए पशु वगैरह खाते हैं, उनकी आंतें बड़ी होती हैं, वही पचा पाते हैं, इसको सेल्यूलोज बोलते हैं। ये एक जटिल कार्बोज है। अब है प्रश्न, उपवास में बी एम आर हो जाता है। अब ये प्रश्न पहले भी आया है, उपवास के अंदर ये B M R, B M R का आपको मैंने पहले भी बताया था, बी एम आर जो है बेस्ट मेटाबॉलिक जो रेट है वो क्या हो जाता है, वो जो उपवास की स्थिति में ये कम हो जाता है। और ये जब बुखार होता है, ज्वर होता है, तब इसका रेट क्या होता है, ये बढ़ जाता है। ध्यान दीजिए, बी एम आर जो उपवास की स्थिति में कम हो जाता है, जब आपका फीवर होता है तो ये बढ़ जाता है। डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या है? डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम आपने स्वयं बताना है, कमेंट करके कौन सा ऑप्शन क, ख, ग, घ इनमें से कौन सा है वो आप मुझे बताइएगा। विटामिन ए की, विटामिन ए जो है, विटामिन ए की हीन, हीनता जनित रोग है। विटामिन ए की हीनता जनित रोग है। विटामिन ए की वजह से क्या होता है? अब विटामिन ए की कमी से हीनता जन्य रोग क्या है? अब फिर प्रश्न बार बार रतौंधी रोग होता है। क्या होता है रतौंधी? ये पायरिया विटामिन सी की कमी का है, स्कर्वी सी का है, बी का है, इसलिए विटामिन ए का रतौंधी रोग होता है। घेंगा रोग किस तत्व के अभाव से हो जाता है? घेंगा रोग, घेंगा ये अपने आप में घेंगा बहुत सिंपल है, गले में बड़ी गांठ सी जो बनती है ना, वो आयोडीन की कमी से हो जाता है घेंगा रोग। ये कैल्शियम फास्फोरस आयरन का नहीं है इसमें रोल, आयोडीन की वजह से होता है ये आयोडीन का। अब है सब्जियों में, सब्जियों में पौष्टिक तत्व होते हैं। सब्जियों में कौन सा पौष्टिक तत्व पाया जाता है? सब्जियों में कैलोरी भी होता है, है ना, कैलोरी है, प्रोटीन भी है, खनिज सब होता है इसके अंदर, पर इसमें क्या है, उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी सब्जियों में पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। यदि विद्यार्थियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, वह ये है, दूध में खनिज लवणों की मात्रा होती है। दूध में खनिज लवणों की मात्रा कितनी मात्रा होती है दूध में? अब दूध में जो खनिज लवण है वो है 0.7 प्रतिशत, जीरो पॉइंट सेवन प्रतिशत खनिज लवण दूध में पाए जाते हैं। अब यहाँ प्रश्न है विटामिन बी, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? कौन सा है? बेरी बेरी। बेरी बेरी जो है विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है। और ये बहुत अच्छे से याद रख लीजिए, बार बार ये प्रश्न कई बार आता है, पर विटामिन अपने आप में बड़ा बी कॉम्प्लेक्स रहता है, उसमें बहुत सारे रोग आते हैं, पर ये बेरी बेरी उसका ही याद रखना है। और विटामिन बी और सी जो होते हैं जल में घुलनशील होते हैं। किसमें होते हैं? जल में, जलीय घुलनशील हैं विटामिन बी। और कार्बोहाइड्रेट के संगठन, कार्बोहाइड्रेट संगठन में कौन सा अंग नहीं है? यहाँ क्या पूछा है? नहीं है। अब कार्बोहाइड्रेट जो है, कार्बोहाइड्रेट के अंदर नाइट्रोजन जो होता है वो नहीं होता, यानी इसका सही उत्तर क्या है? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन यदि जोड़ दें, इन चारों का संबंध बन जाता है, फिर क्या होता है? प्रोटीन। तो प्रोटीन का ये पूरा संयोजन बन जाता है, परंतु यहाँ नहीं है, कार्बोहाइड्रेट में तीन ही होते हैं। अब प्रश्न ये है कि गेहूँ में कितनी प्रतिशत प्रोटीन होती है? प्रोटीन, गेहूँ में जो प्रोटीन की बात करते हैं तो गेहूँ के अंदर प्रोटीन जो होता है 9.12 प्रतिशत माना जाता है। 9.12 जो प्रतिशत गेहूँ में प्रोटीन रहता है। पोषक, पोषण की कितनी अवस्थाएँ मानी गई है? पोषण की, पोषण की कितनी अवस्थाएँ मानी गई? यदि पोषण पहले आया था कुपोषण की बात, प्रश्न याद कीजिए, वहां कुपोषण के तीन प्रकार, यहाँ पोषण की बात करें तो चार, चार पोषण की अवस्थाएँ मानी गई है। अब देखेंगे निम्न में अम्ल उत्पादक भोज्य पदार्थ कौन सा है? अम्ल को उत्पादित करने वाला कौन सा भोज्य पदार्थ है? अम्ल को जो बनाता है वो कौन सा है? दूध है, फल है, अंडा है, भोज्य पदार्थ है, इसमें से वो आता है अंडा। अंडा जो है अम्ल उत्पादक भोज्य पदार्थ है। निम्न में से कौन सा संतुलित आहार का प्रभाव पड़ता है? संतुलित आहार का प्रभाव किस पर पड़ता है ये बताइए आप प्रश्न इसमें। लिंग पर, आयु पर, शारीरिक परिश्रम, उपयुक्त सभी। इसमें उपयुक्त सभी, कि जब आप संतुलित आहार लेते हैं तो उसमें कुछ बातें हैं, आपकी अवस्था क्या है, आप पुरुष हैं, स्त्री हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, शारीरिक श्रम क्या है, आप किस जलीय प्रदेश में रहते हैं, कौन से एरिया में रहते हैं, क्षेत्र का सब देखा जाता है। तो इसलिए तीनों ये बिंदु जो हैं ये संतुलित आहार के घटक माने जाते हैं। अब चेचक और काली खांसी में से कौन सा विटामिन, विटामिन बचाता है? यदि ये रोग हो जाए, चेचक हो गया, काली खांसी होती है, जैसे काली कुकर खांसी जिसे हम कहते हैं, तो किसकी वजह से होता है ये? तो ये इंपॉर्टेंट आप समझिए प्रश्न है, विटामिन डी की वजह से होता है, इसलिए धूप में हम बिठाते हैं तो गला छाती थोड़ा ठीक हो जाता है ना, तो विटामिन डी की कमी से ये रोग होता है। निम्न में क्षार उत्पादन आहार है, क्षार, क्षारीय आहार जो होता है वह इनमें से कौन सा है वो आप बताइए। क्षारीय, क्षार उत्पादक आहार है निम्न में से क्षार उत्पादक आहार जो आता है वह मांस लिया गया है। मांस जो है ये क्षार उत्पादक आहार, ये थोड़ा सा डाउट्स है, फिर भी आप जिसको सही कंफर्म हो थोड़ा देख के बताइए। मांस लिखा है यहाँ पर, और भी देखिए हैजा फैलाने वाले जीवाणु का नाम होता है, हैजा जो है फैलाता है उसका जीवाणु का नाम क्या है? विब्रियो कोलेरी। विब्रियो कोलेरी जो है ये हैजा फैलाता है, जो पेचिश होता है, पानी की शरीर में कमी आ जाती है, ये अपने आप में बड़ा भयंकर रोग होता है हैजा, ये दूषित पानी की वजह से होता है। विब्रियो कोलेरी ये इस जीवाणु का नाम है, ये ये बैक्टीरिया रोग है।
अब प्रश्न है, अमीबिया नामक जीवाणु से कौन सा रोग होता है? अमीबिया, अमीबिया जो जीवाणु है इसकी वजह से शरीर में कौन सा रोग होता है? अमीबिया, ये पेचिश हो जाता है, पेचिश यानी दस्त लूज मोशन हो जाता है। गेहूँ के भ्रूण पोषण में अधिकांश मात्रा में क्या पाया जाता है? अधिकांश मात्रा में क्या पाया जाता है? स्टार्च। ये प्रश्न परीक्षाओं में आया हुआ है, सबसे ज्यादा पहले भी आया था। स्टार्च यानी रेशेदार जो सबसे रेशा किसमें होता है? गेहूँ में भ्रूण पोषण में पाया जाता है। अब प्रश्न संख्या आगे देखिए 91, 91 प्रश्न आपके सामने आ चुका है। धान के कूट जाने से, धान के कूट जाने से पौष्टिक, धान के कूट जाने से पौष्टिक तत्व नष्ट हो जाते हैं। जब हम उसको कूटते हैं तो कौन सा पौष्टिक तत्व उसमें जब नष्ट हो जाता है? थायमिन निकोटिन एसिड जो होता है ये खत्म हो जाता है। विटामिन यानी बी होता है, उसके छिलके के अंदर विटामिन क्या होता है? बी पाया जाता है, पौष्टिक तत्व होता है। और ये ऊपर का हम जिसे हम बड़ा जो होता है ना ऊपर का छिलका, छांस जिसे हम कहते हैं, वो हटाने से वो खत्म हो जाता है, इसलिए बड़ा लेना चाहिए उसका चौक, चोकर जिसे हम कहते हैं, चोकर के बिस्किट जो आते हैं विटामिन बी होता है उसके अंदर। तो ये थायमीन निकोटिक ये एसिड जो है ये एक रासायनिक उसका नाम है। गेहूँ में कौन से अमीनो एसिड का अभाव होता है? गेहूँ में, गेहूँ जो है उसमें कौन से अमीनो एसिड का अभाव होता है? अभाव यानी कमी होता है। अब उसमें गेहूँ में अमीनो एसिड पूछा है, अब उसमें कौन सा किसका अभाव होता है? ल्यूसीन है, ग्लूटीन है, आइसोसोल्यूसिन है, पर लाइसिन जो होता है ये इसका अभाव होता है, इसलिए ये इसका गलत कहें या इसको सही कहें, ये सारे इसमें नहीं आएंगे। पर जो ये घ जो है लाइसिन इसका सही उत्तर है, इसका अभाव होता है गेहूं के अंदर, लाइसिन नहीं होता। दालों में कौन सी अमीनो एसिड नहीं होती? दालें जो होती हैं उनमें कौन सी अमीनो एसिड नहीं होती? ल्यूसिन है, है आइसोसिन है, कौन सी नहीं होती? मेथियोनिन। मेथियोनिन जो है ये दालों में अमीनो एसिड नहीं होती, इसको भी अच्छे से याद रखिए। दूध में धक्के के रूप में कौन सी प्रोटीन जम जाती है? अब धक्का, धक्के के रूप में कौन सी प्रोटीन जम जाती है? कौन सी जम जाती है? कैसीन। कैसीन जो है, एलोबिमिन जो है ये, ये अलग है, और ये लैक्टोब्यूल है, लैक्टोग्लोब्यूमिन है, ये अलग आते हैं। पर कैसीन जो है, कैसीन जो है ये आपके दूध के प्रोडक्ट से जुड़ा हुआ ये है। माता के दूध में कितनी कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है? माँ के दूध में कितनी कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है? सात प्रतिशत पाया जाता है। सही उत्तर है ये सात प्रतिशत माँ के दूध में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। खनिज, खनिज तत्व नहीं है। खनिज जो है उसमें कैलोरी, आयरन, आयोडीन, ये कौन सा खनिज तत्व नहीं है? आयोडीन जो है खनिज तत्व नहीं है। कैल्शियम भी है, है ना, कैलोरी, आयरन, ये सब हमारे शरीर ये खनिज तत्वों में आते हैं, पर आयोडीन इसमें नहीं लिया गया, नहीं है। अब प्रश्न है सौ जो सौ ग्राम मूंगफली में कितनी प्रोटीन होती है? सौ ग्राम मूंगफली है तो उसमें कितनी प्रोटीन होती है? तो ये प्रश्न है छब्बीस पॉइंट सात ग्राम जो है ये प्रोटीन पाया जाता है सौ ग्राम मूंगफली के अंदर, छब्बीस पॉइंट सात ग्राम प्रोटीन पाया जाता है। अब प्रश्न है आपके सामने अट्ठानवे, मूंगफली के दूध से बने दही में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? मूंगफली के दूध, मूंगफली के दूध, देखो क्या पूछा गया, तो यहाँ मूंगफली का कोई दूध, ये थोड़ा सा एक प्रश्न देख लीजिए, दूध से बने दही में मात्रा पूछी गई है, तो इसमें आप बताइएगा। तो उसमें गन्ने तथा चुकंदर की शर्करा से, ये थोड़ा उत्तर इसका, ये प्रश्न यहाँ पर गलत है, इसको छोड़ दीजिए। अब प्रश्न है, शहद में सुक्रोज शर्करा कितने प्रतिशत पाई जाती है? शहद की बात करते हैं, शहद के अंदर 64, 64 प्रतिशत शर्करा पाई जाती है। शहद में सुक्रोज शर्करा कितने प्रतिशत पाई जाती है? 64 शर्करा सुक्रोज पाई जाती है। अब अंतिम प्रश्न इस वीडियो का आज का वह ये है, जल में जल शरीर के तापमान को क्या करता है? गर्म कर देता है, नष्ट कर देता है, नियंत्रित करता है या बढ़ा देता है? जल जो है बॉडी के टेम्परेचर को क्या करता है? जल बॉडी के टेम्परेचर को नियंत्रित करता है। गर्म भी नहीं करेगा, ठंडा, सब ये नियंत्रित, एक बैलेंस देने का कार्य कौन करता है? जल करता है। इस तरह से आपके पूरे के पूरे प्रश्न जो हैं ये हमने पढ़ लिए हैं। आपको जैसा भी लगे वीडियो में कैसा कुछ हो सकता है गलत हो तो कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। जो विद्यार्थी नए हैं चैनल पर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।